स्वागत है आप सभी का फिर से इस नए वीडियो में। आप देख रहे हैं student elite YouTube channel. Tilka Manjhi Bhagalpur university में स्नातक सेमेस्टर टू का जो सेकेंड रूटिंग है उससे भी रिलीज कर दिया गया। जो तेईस से सत्ताईस सेशन का सेकेंड सेमेस्टर का एग्जाम होने वाला है, इससे लेकर फर्स्ट रूटिंग ऑलरेडी रिलीज कर दिया गया था। मैंने उस रिलेटेड वीडियो जो बना दिया है, अगर अभी तक आपने जाकर उस रूटिंग को नहीं देखा है तो उस रूटिंग को भी जाके देख ले। इसके साथ ही सेकेंड रूटिंग भी रिलीज कर दिया गया है। स्नातक सेमेस्टर टू के जो द्वितीय चरण की परीक्षा प्रोग्राम थी उसे रिलीज किया गया है। इस वीडियो में हम लोग उसे ही समझने का प्रयास करेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले आप सबसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भागलपुर यूनिवर्सिटी से संबंधित कोई भी अपडेट्स, किसी भी कॉलेज से संबंधित अपडेट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो ये आपके सामने रूटिंग, जिसे मैं डिस्कस कर देता हूँ आप सभी के सामने। जो भी कन्फ्यूजन होगी वो सारी क्लियर हो जाएंगी। यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से इसे आप आराम से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर TMBU INFO social media से भी इसे प्राप्त कर सकते हैं, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम या साथ ही साथ फेसबुक ग्रुप से भी। आप देख पाएंगे यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा bachelor program for bachelor honours end semester two examination 2024, semester two का ये इंड एग्जामिनेशन चलने वाला है। ये सी बी एस सिस्टम के तहत तेईस से सत्ताईस सेशन वाला का है। इससे पहले M I C course, M J C course और एक डी कोर्स के लिए जो भी निकाला गया था रूटिंग, वो मैंने आप सभी के साथ डिस्कस कर लिया था। यहाँ पे तीन सब्जेक्ट्स की रूटिंग बची गई है, जैसे कि ए ई सी कोर्स हो गया, एस ई सी कोर्स हो गया एंड वी एस सी यानी वोकेशनल कोर्सेज हो गया। इन सभी के लिए आपका ये रूटिंग रिलीज किया गया है। यहाँ पे ग्रुप वाइज ही रिलीज किया गया है, जैसे उसमें ग्रुप वाइज देखे थे उसी प्रकार से यहाँ पे भी ग्रुप वाइज ग्रुप वाइज ही हम लोग को देखना है रूटिंग को। सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं ग्रुप फोर ए ई सी के लिए। ए ई सी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ए ई सी के लिए जो है ग्रुप ए बनाया गया है और ग्रुप ए में इन्वायरमेंटल साइंस, जिसमें कि आर्ट्स साइंस कॉमर्स ये तीनों में आता है। तो जो भी छात्र का इन्वायरमेंटल साइंस होगा ए ई सी टू में, वो ग्रुप ए के दिन एग्जाम देंगे और वो देखेंगे हम लोग ग्रुप ए का एग्जाम किस दिन होने वाला है। पहले हम लोग ग्रुप देख लेते हैं सब किस ग्रुप में किसे रखा गया, उसके बाद फिर देख लेते हैं किस डेट को ये होगा। अगर group four S E two S E C के बारे में बात करें, इसमें ग्रुप ए में पर्सनालिटी डेवलपमेंट एंड कम्युनिकेशन को रखा गया है, ये आर्ट्स साइंस कॉमर्स तीनों में आता है। आगे बिग डाटा एनालिसिस रखा गया है, ये भी आर्ट्स साइंस कॉमर्स तीनों में आता है। ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत जो चेंज किया है, तो ये सारी रूटिंग बहुत सारे छात्रों को समझने में दिक्कत हो रही है क्योंकि ओल्ड पैटर्न के आधार पर अलग थी, अभी पैटर्न में बिल्कुल बदलाव कर दिया गया है। ग्रुप बी का बात करें तो ग्रुप बी में यहाँ पे जो है beginners course call to call calligraphy या फिर आर्ट साइंस कॉमर्स ये तीनों में आता है। उसके बाद ग्रुप सी का बात करें तो introduction to cloud computing A W S या फिर एस सी पठन पटकथा लेखन सोशल साइंस आर्ट सभी में आता है, बिजनेस कम्युनिकेशन जो कि कॉमर्स में ये आता है। ग्रुप फॉर वोकेशनल कोर्स का बात करें तो वोकेशनल में कुछ ज़्यादा ही कोर्स है जिसमें कि अलग अलग ग्रुप दे रखे हैं। वोकेशनल कोर्सेज के ग्रुप ए का बात करें तो इसमें है constitutional value as fundamental duties, fundamental duties मौलिक कर्तव्य आपको इतिहास के बारे में जो सॉरी जो कि पॉलिटिकल साइंस के बारे में आता है, आर्ट साइंस कॉमर्स सभी में ये लागू रहेंगे बेसिक फंडामेंटल ड्यूटीज जो है। ग्रुप बी का बात करें तो वैदिक मैथमेटिक्स है, साइंस जो कि साइंस आर्ट्स कॉमर्स सभी में लागू होगा। उसके बाद इमोशनल इंटेलिजेंस है जो कि ई आई के नाम से भी जाना जाता है।
जब इमोशनल इंटेलिजेंस अगर ये सब आप लोग अभी से प्रिपेयर करेंगे ना तो आगे चल के जब गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करेंगे या फिर यूपीएससी वगैरह की तैयारी करेंगे तो उस समय इस इमोशनल इंटेलिजेंस की बहुत ज़रूरी होती है, जो कि आप अभी पढ़ाया जाएगा, आपको सिखाया जाएगा, ये ग्रुप बी में है, ठीक है। उसके आगे देखा जाए तो इमोशनल इंटेलिजेंस भी साइंस कॉमर्स आर्ट्स वाले सभी बच्चे दे सकते हैं। उसके बाद इथिक्स है एंड वैल्यूज है इन एंशिएंट इंडियन ट्रेडिशन, जो कि आर्ट्स साइंस कॉमर्स तीनों में। एंशिएंट इंडियन ट्रेडिशन जो पुराना भारतीय जो कल्चर थे, ही सिंधु सभ्यता से स्टार्ट करके जो बाद में वैदिक कल्चर वगैरह हैं, तो उन सभी का क्या वैल्यू था, उसके साथ साथ जो इथिक्स मोरालिटी जुड़ा हुआ है उन सभी का ट्रेडिशन के लिए भी अब अलग कोर्स लॉन्च किया गया है, जिसमें कि भारतीय इतिहास को पढ़ाया जाएगा। पहले क्या था, वर्तमान क्या है तो आप लोग देख ही रहे हैं सोशल मीडिया के थ्रू, लेकिन पहले क्या था वो सारे ट्रेडिशन को समझना, ताकि अब जब बड़े होंगे और आप किसी एक चीज़ पे पीजी करेंगे तो उस चीज़ को आपको बेहतरीन से जानकारी मिल सके, जिसके कारण से ये लॉन्च किए गए हैं। ग्रुप सी का बात करें तो इसमें जो हमारे नरेंद्र मोदी द्वारा विश्व योगा बनाया गया है, तो योगा है, फिलोसफी है एंड इसके साथ कुछ प्रैक्टिस करना है योगा फिलोसफी का। ये जो है आपका आर्ट साइंस कॉमर्स तीनों में लागू है। उसके बाद सोशल एंड इमोशनल लर्निंग है, ये भी आर्ट साइंस कॉमर्स तीनों में है। इकोलॉजी एंड लिटरेचर है जो कि साइंस एंड कॉमर्स में केवल है, जिसको सृजनात्मक लेखक एंड आयाम है, ये इसमें आर्ट्स में आता है। ये सब्जेक्ट्स की बात है जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस कर दिया। इस चीज़ को एक रूटीन के तहत भी हम लोग समझें कि किसकी कौन सी सब्जेक्ट है, किसकी कौन सी रूटीन है, कैसे उसके एग्जाम लिए जाएंगे। बट यहाँ पे हम लोग पहले ये समझ लेते हैं कि जो रिलीज किया गया परीक्षा, ठीक है। अगर हम लोग ग्रुप ए का बात करें तो जिसका ग्रुप ए में इन्वायरमेंटल साइंस इन्वायरमेंटल साइंस है, आर्ट साइंस कॉमर्स किसी में भी हो, ग्रुप ए में है और ए ई सी टू का वो एग्ज़ाम देना चाह रहे हैं, वो सीधे यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे आके देख लेंगे कि ए ई सी टू का एग्ज़ाम ग्रुप ए का जो होने वाला है ये किस दिन होगा, एक दस दो हज़ार चौबीस को, यानी कि एक अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को होगा। उसके बाद ए ई सी के एक, एक ही ग्रुप है, ए ई सी में ग्रुप ए ही है। उसके बाद सीधे आ जाना है एस ई सी टू। इसमें से जितने भी सब्जेक्ट हैं, यहाँ पे जितने भी सब्जेक्ट दिए गए हैं, अगर इसमें से किसी का कोई सब्जेक्ट है तो उसका एस ई सी टू में आएगा और S E S E T two का अपना देख लेना है किस ग्रुप में, ग्रुप ए में है या ग्रुप बी में है या ग्रुप सी में। मान लेते हैं किसी का सब्जेक्ट है यहाँ पे पर्सनालिटी डेवलपमेंट एंड कम्युनिकेशन, तो एस ई सी का ग्रुप ए में है, तो देखते हैं एस ई सी का ग्रुप ए किस दिन होने वाला है। तो एस ई सी का ग्रुप ए है ये चार तारीख को, चार अक्टूबर 2024 को होने वाला है। अब किसी का सब्जेक्ट जो है एस ई सी का ग्रुप बी में, देखिए यहाँ पे एस ई सी है, इसी का ग्रुप बी में suppose beginners courses and calligraph है उसका सेंटेंस सब्जेक्ट, तो अब एस ई सी का ग्रुप बी का एग्जाम किस दिन लिया जाएगा, तो यहाँ पर देख सकते हैं एस ई सी का ग्रुप बी का एग्जाम लिया जाएगा यहाँ पे दो पी एम से लेकर फाइव पी एम तक, और ये लिया जाएगा डेट वही चार तारीख को ही सेकेंड शिफ्टिंग में। वहीं अगर एस सी का ग्रुप सी बात किया जाए तो वो हो जाएगा पाँच दस दो हज़ार चौबीस को फर्स्ट शिफ्टिंग में, ठीक है।
अब वोकेशनल कोर्स का बात करते हैं तो वोकेशनल कोर्स में भी ग्रुप ए है, ग्रुप बी है, ग्रुप सी है। इसी प्रकार से देख लेना है कि आपका इसमें से कौन सा सब्जेक्ट है, साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स, और उसमें से आपका कौन सा सब्जेक्ट है। सपोज that कि किसी का मैं यहाँ पे मान लेता हूँ कि इमोशनल इंटेलिजेंस है, तो इमोशनल इंटेलिजेंस यहाँ पे ग्रुप बी में दिखा रहा है। किसका ग्रुप बी है? तो बी एस सी का ग्रुप बी है। अब हमको नीचे आना है रूटिंग में और यहाँ पे समझना है कि बी एस सी का ग्रुप बी कहाँ है। ये देखिए बी एस सी है, यहाँ पे आपको मिल गया बी एस सी का ग्रुप बी, और ये B S C group B है। सेकेंड टाइम में होगा दो पी एम से लेकर पाँच पी एम में। और ये देखना है डेट, तो यहाँ पे आगे डेट देख लेते हैं, सात अक्टूबर को बी एस सी का ग्रुप बी लिया जाएगा। उसी तरह से बी एस सी का ग्रुप सी देख लेना, वोकेशनल कोर्सेज का एग्जामिनेशन शेड्यूल यही है। फर्स्ट सीटिंग एग्जाम जो चला जाएगा दस पी एम, दस ए एम से लेकर एक पी एम तक, सेकेंड सीटिंग दो पी एम से लेकर पाँच पी एम तक। एग्जाम से रिलेटेड एक गाइडलाइन वीडियोज हम जरूर बना देंगे, हालांकि आप लोगों की कोई इस पर खास डिमांड आ नहीं रही है। मैं देखते हुए जरूर एक वीडियोज बनाऊंगा एग्जाम स्टार्ट होने से पहले कि किस प्रकार से आपको कॉपियों में लिखना है ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर उठा पाएँ। मैंने पिछली बार जो इसी का सेमेस्टर वन का एग्जाम हुआ था, बहुत सारे छात्र छात्राएँ फेल हो गए थे, तो वो सारी जानकारी जानने के लिए आप इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें ताकि इससे रिलेटेड जो भी आगे अपडेट आएंगे वो सारे आपके साथ अपडेट करते हुए जाएंगे।